गोवा विश्व भर के परियाटकों का पसंदीदा भारतिये परियाटन स्थार आज विकास के एक नए गेटवे का अनावरन होने चा रहा है जो पूरे विश्व का गोवा में स्वागत करते हुए राज के बरती महत्व कांग्शाओं को पूरा करेगा छै वर्ष पूर्व भारत के दूर दर्शी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने गोवा के नए ग्रीन फिल्ड इंटरनाशनल एरपोर्ट की आधार शिला रखी थी मोपा न्यू ग्रीन प्रिल थेर्पोर्ट आरम हो रहा है आज मुझे संतोज है कि अटल विहरी वाजपाई जी ने जो बादा किया था आज मुझे उसको पूरा करने खाऊ सर बिल्डाए गोवा के स्वपन को साकार करते हुए माननिय प्रधान मंत्री जी आज न्यू गोवा अंतराश्ट्रे हवाय अड़े का उध्गाटन का राज्य की परियाटन व्यवस्था को एक नई गती प्रदान कर रहे है ये व्यवस्था विक्सित होने से तीन गुना लोग करीब करीब पचास लाख लोग आना शूरू कर देंगे अब कलपुरा कर सकते हैं तूरिजम कितना बढ़ेगा और गोवा का तूरिजम बढ़ना मतलब हिंदुस्तान के तूरिजम सेक्टर को एक नई ताकत देने वाला ये सबसे सामर्ठवान जगा है गोवा सरकार और जीमर ग्रूप के बीच पब्लिक प्राइविट पार्टनर्शिप मॉडल के माध्यम से विक्सित न्यू गोवा इंटरनाशनल एरपोर्ट राजे के विमानन परिद्रिश्य को बदलने के लिए तैयार है दो हजार एक सो बतीस एकड में फैले न्यू गोवा इंटरनाशनल एरपोर्ट का निर्मान सुरक्षा प्रोध्योगी की सतत्विकास के आधार पर किया गया है करीब 44 लाख यात्रियों को अपनी सेवाय प्रदान करेगा इस हवा यड्डे का रनवे 3.5 किलोमीटर लंबा और 60 मीटर चौड़ा है जो A380 जैसे जंबो एरक्राफ्ट के लिए भी उप्युक्त है यहां का त्याधुनिक बैगेज हैंडलिंग सिस्टम 4000 बैग प्रति घंटे संभालने में सक्षम है इसका एरसाइड इंफ्रस्ट्रक्चर प्रती दिन 200 उडानों का संचालन कर सकता है और अपने व्यस्ततम समय में यह एरपोर्ट 3200 यात्री प्रति घंटे की प्रबंधन शमता से कार्य कर सकता है स्थानी अकला और संस्कृति को उसके पून वैभव में दर्शाता यह हवा यड़ा गोवा की जीवांतता का प्रति बिम्ब है कई प्रकार के तक्नीकी, जमीनी, मौसमी और कोविड संबंधी चुनोतियों के बावजूद निर्मित यह हवा यड़ा उन सभी श्रमिकों, इंजिनियरों, वसहियोग्यों को एक श्रत धन्जली है जिन्होंने इस सपने को सच में बदलने के लिए पूरे तनमयता से काम किया इसका इंफ्रस्ट्रक्चर स्केलिबल भी है, जिसे भविश्य में यात्रियों की आवशक्ताओं में बढ़खोत्री के अनुरूप निर्मित किया गया है ये हवायड़ा माननिय प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सुद्रता से अपनाते हुए गोवासियों के आर्थिक विकास में महत्वपून योगदान देगा नई संभावनाओं और अवसरों को जन देखर न्यू गोवा इंटरनाशनल एइपोर्ट राज्य भर में प्रगती का अग्रदूत साबित होगा ये हवायड़ा राज्य की विभिन सरकारी एजंसियों के आपसी से योग और साजेदारी का एकुत क्रिष्ट उद्दाहरण है जिन्होंने गोवा के कर्मठ मुख्य मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत के नित्रित्व में हर कदम पर इस परियोजना की देखरेग और निरिक्षन किया समय है तयार, खुल गया है सुखत भविश्य का द्वार आओ उठें, आगे बढ़ें और ले जले गोवा को नई उचायों के बार